सुप्रीम कोर्ट ने पीएम मोदी के खिलाफ अब जो क्लीन चिट गोधरा मामले में उन्हें दी दी गई थी, उस पर तत्कालीन सुनवाई करने की बात कही है। नमस्कार, आदाब, मैं खुशबू अख्तर और आप देख रहे हैं Pal Pal News. साफ तौर पर ये बात कहीं ना कहीं ये तो क्लियर हो जाता है कि गोधरा 2002 कांड में जिस तरह से मरहूम एहसान जाफरी ने अपनी जान गंवाई, लेकिन आज तक उन्हें न्याय नहीं मिला। उनकी बेवा पत्नी जाकिया जाफरी ने सुप्रीम कोर्ट का दरवाज़ा खटखटाया है और न्याय की मांग की है। उनके अधिवक्ता कपिल सिब्बल हैं, जिन्होंने सारे सबूतों के साथ सुप्रीम कोर्ट में अपनी बात को रखा और अब जो क्लीन चिट दे दी गई थी नरेंद्र मोदी और तमाम उन लोगों को जिन पर गोधरा कांड हुआ ही नहीं, वो सब क्लीन चिट हैं, उस पर रोक लगाते हुए सुनवाई की मांग की है। क्या है पूरा मामला, एक बार इस रिपोर्ट पर नजर डाल लेते हैं। सुप्रीम कोर्ट में 2002 के गुजरात दंगे में गुजरात के तत्कालीन मुख्यमंत्री नरेंद्र मोदी और अन्य उच्च पदाधिकारियों को क्लीन चिट देने वाली एसआईटी रिपोर्ट को चुनौती दी गई है। और आपको बता दें कि चुनौती देने वाली कांग्रेस के सांसद एहसान जाफरी की पत्नी जाकिया जाफरी हैं, जिन्होंने इस याचिका को चुनौती दी है। आपको बता दें कि याचिकाकर्ता की ओर से जो कपिल सिब्बल हैं वो इसकी पैरवी कर रहे हैं। हम आपको बता दें कि एसआईटी की रिपोर्ट को जो चुनौती दी गई है वो 2002 के गुजरात दंगे के दौरान गुलमर्ग हाउसिंग सोसाइटी हत्याकांड में मारे गए कांग्रेस सांसद एहसान जाफरी की विधवा पत्नी जाकिया जाफरी ने एसआईटी रिपोर्ट को चुनौती देते हुए एक विशेष अनुमति याचिका के माध्यम से सुप्रीम कोर्ट का दरवाज़ा खटखटाया है। आपको बता दें कि उन्होंने गोधरा हत्याकांड के बाद सांप्रदायिक दंगे भड़कने के राज्य के प्रतिकारियों द्वारा किसी भी बड़ी साजिश से इनकार किया गया है। कपिल सिब्बल ने कहा है कि हमने सुविधा संबंधित शिकायत दर्ज की और तीन पहलू में उन्हें जमा भी किया है। मामले में अब तक कोई नोटिस जारी नहीं किया गया है। उन्होंने आगे कहा कि हमारे पास सबूत हैं जिसे हम पेश करते हुए रखना चाहते हैं और ये मेरे द्वारा नहीं बल्कि खुफिया अधिकारियों द्वारा उपलब्ध कराए गए दस्तावेज हैं। इस सबूत को ध्यान में रखा जाना चाहिए। उन्होंने आगे कहा, ताकि यह पता लगाया जा सके कि अपराध किया गया है। उन्होंने कोर्ट को बताया कि हमारे पास सबूत हैं, पुलिस कार्रवाई नहीं की गई, अभद्र भाषा का प्रयोग किया गया, लोगों को झूठी जानकारी दी गई, गवाहों की जांच करने की बात सूचना को नोट करने और संज्ञान में लेने के लिए मजिस्ट्रेट का कर्तव्य है। उन्होंने सवाल करते हुए कहा कि क्या एसआईटी ने कोई भी मामला नहीं बनता। उन्होंने ये तक कहा कि पूरी तरह से जो हुआ वो अप्रासंगिक है, ना तो मजिस्ट्रेट ने, ना ही न्यायालय ने, ना ही पुलिस एसआईटी ने अपना कर्तव्य निभाया। उन्होंने आगे कहते हुए कहा कि आगे तारीखें बताती हैं कि उन्होंने 9 जनवरी 2010 को सुप्रीम कोर्ट ने जिस तरह से अपने आदेश के रिकॉर्ड को मामले में ये साफ करते हुए बताया कि मामले में जटिलता और गंभीरता है, जिसको देखते हुए बहुत बड़ी संख्या में गवाहों की जांच होनी चाहिए। उन्होंने ये भी कहा कि राज्य सरकार से बड़ी संख्या में दस्तावेज उन्हें दिए गए हैं। उन्होंने ये भी कहा कि कपिल सिब्बल अपनी बात को आगे रखते हुए कहते हैं कि सारी सामग्री शिकायत के आधार पर इकट्ठा की गई है। शिकायतकर्ता गुलमर्ग के रहने वाले थे, इसीलिए वहां भेजा गया। सीनियर एडवोकेट कपिल सिब्बल ने एसआईटी रिपोर्ट के जरिए कोर्ट का रुख किया है। उन्होंने कहा है कि हम एक प्राथमिकता का प्रस्ताव कर रहे हैं। अदालत ने कहा नहीं, एफआईआर की क्या ज़रूरत है, हम आपको मजिस्ट्रेट के पास भेज रहे हैं। आपको बता दें कि उन्होंने सवाल करते हुए कहा कि अगर हम कोर्ट को कुछ बताते हैं और कोर्ट कहता है कि हमें इस बारे में नहीं देखूंगा या अपनी बात को कंसिडर नहीं करते, तो वो कहाँ जाए, किस कोर्ट में जाए, कहाँ पर जांच की जाए, कहाँ पर सबूत रखे जाए, कहाँ पर सच्चाई की मांग की जाए। उन्होंने ये भी कहा कि पेश की गई रिपोर्ट में बेंच द्वारा पूछा गया कि रिपोर्ट क्लोजर ही नहीं थी। बेंच द्वारा कहा गया कि हमें क्लोजर रिपोर्ट देखनी है। इस पर कपिल सिब्बल ने कहा कि एसआईटी की क्लोजर रिपोर्ट भी जाकिया शिकायत से संबंधित है, जो कि गुलमर्ग तक ही सीमित नहीं है। कपिल सिब्बल ने बेंच से आगे कहा कि हमें अगले क्लोजर रिपोर्ट के साथ शुरू करेंगे। हम चाहते हैं कि हमारी बात को कंसिडर किया जाए। इस मामले में अगली सुनवाई 26 अक्टूबर को जारी रखी जाएगी। उन्होंने ये भी कहा कि अब इस मामले को फिर से सुनवाई की जाएगी। तो जिन लोगों को क्लीन चिट दे दी गई थी, अब उन लोगों पर साफ तौर पर फिर से सुनवाई की जाएगी और इसमें तत्कालीन मुख्यमंत्री नरेंद्र मोदी सहित बड़े-बड़े पदाधिकारी भी शामिल हैं। गुजरात दंगे की शक्ल में जो भयानक तस्वीर हमारे सामने रखी गई, उसे देखकर रूह दहल जाती है। लेकिन अब जब उस पर मरहूम एहसान जाफरी की विधवा ज़ाकिया जाफरी इंसाफ की मांग के लिए सुप्रीम कोर्ट पहुंची, तो सारी दलीलों को सुनने के बाद ये कहा गया है कि ये क्लीन चिट देने वाली पेशकश पर रोक लगाते हुए अब उस पर सुनवाई की जाएगी। सारे एसआईटी रिपोर्ट, मजिस्ट्रेट, तमाम अधिवक्ता, बड़े उच्च अधिकारी, नरेंद्र मोदी तक पर सवाल किए जाएंगे कि किस तरह से गुजरात में भयानक तस्वीर रखी गई। आज तक लोग उस दंगे से उबर नहीं पाए हैं और बड़े-बड़े पदाधिकारियों ने कुछ नहीं किया, जिसे सुनकर ही रूह कांप जाती है। लेकिन अब जब सुप्रीम कोर्ट ने इस पर सुनवाई करने की बात कही है, तो आगे आने वाला वक्त बताएगा कि नरेंद्र मोदी जी के लिए ये कितना गंभीर होने वाला है, क्योंकि गोदी मीडिया आपको ये तस्वीरें कभी नहीं दिखाएगा, ना ही ये बताएगा कि अब उनके सरदार पर सुप्रीम कोर्ट ने गुजरात दंगे के नाम पर फिर से सुनवाई करने की बात कही है। शुक्रिया।